2006 में मैंने दस्वी पूरी की 21 मार्च को मेरी परिशा खत्म हुई थी और 24 मार्च को मेरे पापा की देथ हो गई हमाई छोटी सी बाइसिकल रिपेरिंग की दुकान है तो पापा की जाने के बाद एक ने ने लिया कि घर के से प्रेशर डाने लगे कि अभी घर का किसी को तो काध्यार देना पड़ेगा तो मैंने डिसीजन ले लिया यार अभी पढ़ाई छोड़नेंगे क्या करना है दस्वी करी ली थी तो एक डिसीजन लिया कि अभी पपा के धंदे को आपस रिवाइब परेंगे पूरी तरस डिडिकेटेड काम करेंगे और पड़ा ही छोड़ने का पूरा मन बना के मैं धंदे में आ गया उसके बाद फिर रिजल्ट आया टेंद खा तब मैं अपने स्कूल में टॉपर था घर पे आया सब रो रह थे अभी बहुत अजीब लग रहा हमें कल इतने सर इतने इंटर्यूस दी है मैं कभी नहीं रोया पता नहीं यह शानक के मेंडल का स्टेज है अपने परिवार जैसे है इसले रोना रहा है हां तो मैं घर पे आया ममी से बाच्ची तो रही थी फिर ममी ने तभी मेरे को पहले ही बोल दिया कि हम लोग सब काम करने वाले तू पढ़ाई कर तो 11 और 12 यह दो मेरे जिंदकी के अभी तक सबसे कठीन वर्षन है मैं मेरा उस समय शेडूल हैसा था मैं सुभे साथ बजे चे बजे उठता था निकलता था साथ बजे कॉलेज एक बजे वहां से दो बजे से रात को दस बहते में टूशन पढ़ाता था मेरी बहन स्कूल में पढ़ाती थी टूशन पढ़ाती थी मैं को एक मिट सेटल ने गए या फ्लीज ओक मुझे यूजिली रोना नहीं आता है सब बताते हुए मैं बहुत प्राओड ही है सब चीज के लिए लेकिन गॉड नोस क्यों हो रहा है मैं आता थाथा दो बजे रात को दुशन पढ़ात ता दुच बजे रात को दुचान पर जाके हिसाब किताब कर के दुचान बंद कर के वापस घर पर आते थे फिर रात को पढ़ाई वही 12-12 तक सोना जैसे अभी schedule वैसे तब ही विशन था तो मेरी मम्मी उस समय दुकान चलाती थी, मेरी बड़ी बहने मुझसे एक, वो स्कूल में पढ़ाती, रिटूशन पढ़ाती थी, तो मेरा 11-12 जो है पूरा इसी तरह से गया हुआ है, तो मुझे अभी मैं प्रसंग बताने चाहता हूं, मैं 10 स्टांडर का रिजल्ट लगा थ और मुझे अड्मिशन लेने के लिए वो अभी डोनेशन लगता है, तो दस हजार रुपए हमारे हां एक ही कॉलेज अच्छा, जहां पर पढ़ाया जा सकता, तो वहां पर दस हजार रुपए डोनेशन था, भरना था, पैसे नहीं थे, तो मैं और मम्मी ऐसे दुकान पर ब दुकान के सामने से जा रहे थे, वो अपने बच्चे का अड्मिशन करवा निकला है थे, और वो मुझे देखके रुके वहां पर, रुके, उन्हें पूछा क्या चल रहा है, तो मैंने पूरा इंट्रू बताया है, कि सर ऐसा है, मैंने सोचा है, मैं पढ़ा ही नहीं करूँ एड्मिशन तो हो गया, 600 रुका महिना फीस है, क्या किया जाए, तो मैं जब पहले एड्मिशन लिया तो मेरे दिमांग में बहुत चीज क्लियर थी, मैं पैसे भरने वाला नहीं हूँ, मैं बोला, मैं जीत और पढ़ा ही करूँगा, मैं अच्छा मार्स लेकिया हूँगा, मैं बाद में हमारे जो प्रिंसिपल हैं, उनको मैं रिक्वेस्ट करूँगा, कि मेरे फीस मापके दीजाए, पहले ही महने में, मैं क्लास में अभी जो लोग जानते हैं, मेरे आवाज थोड़ी अच्छी है, मैं एक भी क्वेशन पूछ लो तो सब थोड़ी आवाज अच्छा किया नहीं है, मेरे ममी ने किया है, और बहुत कम किया है, मेरे को सब का मेरे फॉर्म्स का पैसा कोई भर देता था, मेरे बुक्स का पैसा कोई लिए देता था, ऐसा हुआ है, सीटी दी, सीटी में 180 मार्स आए, दोसों में से, यह हुआ कि अड्मिशन लेना है, अब इंजिदरिनिंग में अच्छा कासा पैसा लगता है, तो ममी ने दो साल में पैसे जमार करके रखे थे, बहन कमाती थी, मेरी सैलेदी थी, फरस्ट यह का हो गया, बॉला फरस्ट यह में जाके हैं, एक लाख रुप्ए का पूरा बजेट था, 70,000, फिस रहना खाना, एक लाख रुप्ए का बजेट था, भूला ठीक है, अपना फरस्ट यह ओग अटमिशन ले लिया, अगें, सेम थिंग, मैंने बोला कि, फरस्ट दराने लगे यार, इंजीनिरिंग में तो बैकलॉग लगता ही है, है ना, बिना बैकलॉग के अगर तू पास हो गए तो तो इंजीनिरिंग की ही नहीं है, ठीक है, जो टॉपर लोग होते हैं, वो अलगी दुनिया के होते हैं, सो मैं थोड़ा सेहम गया, लोग ने लगा लिये, सब्जेक के लिए मैं लगा नहीं सकता था, तो मैंने फूल टाइम, अच्छी तरह से मैं बोला यार, इनको हटाओ, मेरे को जो करना में वो करता हूँ, ठीक है, ये अटिट्यूड मेरे अंदर मेरी मुम्मी के वज़े से है, जो करना है, उस पर ध्यान देता है, दुनिया क्या बोल भी से क्या करना है, ठीक है, तो मैंने फर्स सेमें पढ़ा ही चुरू की, मेरो फर्स सेमें 86% है में इंडूरी टॉपर था, जब 86% आ गए, सारी टीचर्स नोटिस के आ रहे, 86% उस MIT का रिकॉर्ड है, अब बाद में को राखी बांदी है, she's my राखी sister, तो उन्होंने गुलाया, अरे वर उन क्या है, तो मैंने मैं को पूरा situation घर की मेरी explain की, और उन्होंने एक प्रोफेसर से लेकर, डीन से लेकर, डीरेक्टर से लेकर, हर एक को मेरी situation पहुचा दी, और उस वहां से प्रोसेस चाल हो गया, ठ मेरी फीस मेरे friends ने भरी है, friends ने, उनके parents ने, मेरे एक friend चाहिए यहीं बैठा है, भी आया है, message आया था, तो second year में ऐसा हो गया, फिर third year of final year में फ्रीशिप मेल गई, मेरे engineering ख़तम हो गई, engineering होने के बाद अभी, यह सभी services का भूत कैसा है, अभी engineering के बाद में प्लेसमें, मैं तो यूद मेडल मिला हुगा, इसा था कि अभी engineering के बाद किया, job अगरा, इंटर्व्यूस दिये, jobs लग गई, मैं बहुत 5-6 जगह से अभी भी offers हैं, मतलब standing है, बोला कि अभी आपको आना है, आप call कर आजा, ठीक है, so placement अच्छी हो गए थी, लेकिन हमको भूत civil service का तब तक चड़ चुका था, ममें तले आर, कॉर्परे सेक्र में जापर Lille में सबने जाता हैं हमको अपने ट्छ खुर में जाता हैं, हम पाभिक सेक्टर के ठायरी हैं, मैं rank 384 आया, final area में 143 आया, यार आप तो सेट है, IIT मिल रहा है, सब मिल रहा है, किसी भी company में job मिल जाएगा, यह PSU का job मिल गया, तो मैं कुछ लोगों से मिलने गया, है ना, ऐसे ही चर्चा करते करते हैं, तो उन्हें बला यार, तू technically इतना अच्छा है, है न, you're so good, you're so bright, why I was about to take admission, तो मैंने बला, यार, engineering services करते है, PSU छोड़, तो मैंने PSU को नहीं लिया, मैंने engineering services के तैयारी शुरू की, तीन-चार महिना मैंने वो किया, ठीक है, तीन-चार महिना वो किया, तब, लोगों से बात्चीत चालू ही रहती, आप vacuum में जाके पढ़ा ही नी शुरू करत हमें बोला, यार, ये तो सर्द का दर्द है, है ना, तो उसके बाद मैंने बोला, करेंगे, तो मैं एक जन से मिलने गया था, मैं यहां पर दूसरा reason बता तो हम क्यू पीछे रह जाते हैं, मैं एक जन से मिलने गया था, वो बोल रहे थे कि, यार, UPSC में जो पास होते है, य मतलब ये, तो देखो, जब भी आप, जब आप खुद को सबस्टेंडर समझने लगते हो, कि यार, वो तीसमार खाने में सबस्टेंडर हूँ, है ना, extraordinary और substandard में कभी competition नहीं होता, ठीक है, अगर आप खुद को सबस्टेंडर मान लिए है, तो आप कभी extraordinary से competitive नहीं कर सकते है, है ना, तो मैं जब उनसे मिलने गया था, तो मैंने उनको बोला था, कि वो होगा, तीसमार खान, मैं भी तीसमार खान हूँ, घर का financial condition ठीक नहीं था, तो ममी बोल रही थी, यार, अब तो जॉब करना है, अब मैं ठक गई हूँ, मेरे को पैसे चाहिए अभी, और मैंको स ज़ानी की डेट जा चुकी थी, ममी भी कुछ करना ही सकती थी, तो ममी ने भी फिर मेरे को सपोर्ट किया, बाद मेरे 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 को फुल सपोर्ट किया, किसी भी तरीके से, अब आगया January का time, January 2013 मैंने decision लिया कि मुझे civil services करना है, January 2013 मैंने preparation शुरू की, में 2013 मे चार महिने में मैंने news papers बहुत जादा focus किया, subject कुछ subject select किया, prioritize किया, सारे subjects नहीं किया, मैंने ancient history, medieval history आज तक नहीं पड़ी है, ठीक है, और मुझे अभी भी कुछ questions पूछ ले तो महां से कभी-कभी चला जाता हू यार, नहीं, अपनी बस की बात नहीं है, तो मैंने बहुत selected study की, बहुत focus study की, चार महिन में मैंने prelims दी, अब prelims देने कबर एक feeling आ जाती है, अपना prelims clear हो रहा है, ठीक है, तो मैं exam hall के बाहर निकला, तो अरे वो feeling थी, अरे अपना prelims clear हो जा रहा है, अब मेंस के तियारी करना शुरू करना है, अब मेंस के लिए optional select करना है, अब optional, मैं लोगों से पहले बात की थे, तो बोला था geography optional अच्छा है, पबैड अच्छा है, बहुत लोग लेते हैं, तो मैंने geography के पढ़ा ही शुरू की, geography पढ़ा हो सविंदर सिंग उठाया, अरे यह क्या बोल रहा है, दो चैप्टर्स होए, दो चैप्टर्स इतने जाधा हो गए कि कुछ समझ नहीं रहा था, मैं जोगलफ के अपने बस की बात नहीं हाँ, पबैड उठाया, पबैड उठाया, वो thinker's की list, अरे बापने, सर दुखने लगा, तो पबैड हटाया, उसके बद मैंने anthro उठाया, वो हटाया, psychology उठाया, वो हटाया, अब इसमें जो है, अब तक की बुक है, मैंने वो उठाई, और वो काफी simple language में लिखी है, तो मैं वो पढ़ाया, यह जम रहा है अपने को, लेकिन तब तक मेरा भी भी final नहीं हुआ था, मैंने के form बरने का मोका आ गया था, है ना, अब मैं detailed application form बर दा था, तो मैं सारी बुक सामने लेकर बैठा था, ज ऐसे करने के बाद मैंने पोल साइंस की preparation शुरू की, डिसेंबर में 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 मेरा GS1, GS2 का paper बहुत खराब गया था, मतलब में रिचिकेज भी है मेरे साथ ही थे, है ना, और GS1 का paper निकलने के बाद में depressed था, मैं खाना नहीं खाया था, वो ब्रेक होता बीच में कमी है, तो मैं मुझे ऐसा लगता है, मेरा reason का है select होने का, मेरा item बहुत कम है, मैंने मेरे answers को हमेशा original रखा है, मैं 10 standard से, 11 standard से, मैंने कभी digest follow नहीं किया कोई, मैं अपने answers खुद बनाता हूँ, मैं notes making का, मैं सबको advice देता हूँ कि notes making, notes बनाने चीए, चार फाइदे है वगर congratulations करके, तो मैं चीन में भिया को phone लगा है, भिया आपने result देखा किया, तो भिया बोले हाँ congratulations, मैंने पुछा भिया आपने rank देखी का मेरी कितनी है, तो भिया ने बोला 32, कितना 32, कितना 32, है ना, भिया ने बोला नहीं only 32, मैं बोला अरे वापरे, तो पहले तो विश्वास नहीं हुआ, तो यह विश्वास नहीं हुआ, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि UPC answers कैसे evaluate करती है, मुझे ऐसा लगता था कि वह attempt कितना है, इस पर depend कर रहा है, ठीक है, लेकि मुझे अभी ऐसा लगता है, कि अगर आपके answers original है, तो आपके, अगर attempt थोड़ा कम भी होगा, तो ına, जो आप ससेलेक्ट हो जाऊँ गए, आपसे जो गलतियां हो गाई है, आपके और सोचने से ऋगलतियां correct नहीं होगी, ठेक है, आपका काम यह है, जो गलतियां हो गई है, उनको compensate करने के लिए आगे किया planning कैसे खरो, मैं back-locks कैसे clear करता था था द।, मैं ये बता तो, मैंने आर्टिकल 72 पढ़ना है, प्रेसिडेंट के पावर्स पढ़ना है, ठीक है, ऐसे, उसके बाद मैं जब न्यूस पेपर पढ़के हो जाता है, तो मैं इंटरनेट पर रोज दो घंटा का मैंने टाइम रखा था, कि दो घंटा बैठके वो टॉपिक्स के ऊपर सर्च करना है, तो कई बार क्या होती है, लिस्ट बहुत लंबी हो जाती है, फिर एक दिन सड़नी टेंशन आने लगता है, यार ये लिस्ट इतनी लंबी हो गई, अब इसको क्लियर करने में अपना पूरा दिन जाएगा, तो जब ऐसा होता था, तो मैं उसके नीचे एक लाइन ट्रॉ करता थ के बाद आता है, टीकले के ला cape क्लेर के बेकलोग ने करो केर ने चलता है, तो इस तारह से मैंने में तीर, कि तीयारी केरी कि Monsieur clear होगा है, ठीकले, अभी interview इंटर्विव में जाते टाइम, मैंने तो पढ़ा ही जादा की नहीं है, मैं जैनवरी में प्रपरेशन शुरूर किया है, लोग पास एक्स्पीरेंस होता है कि इस अपजिक्स हो कैसे हैंडल करना है, मुझे पता नहीं था क्या करना है इंटर्विव में, यू पेसी सामने कभाँ, तो ये मेरे जन्नी की पूरी स्टोरी है, एक्शली मैंने बहुत साइज चीज़ा इलिमिनेट कर दी है, लेकिन एक्स्पीरेंस इतने जादा है, टाइम बहुत कम है, एक्शली पंदरा मिनिट में अपना प्रोग्राम खतम होने वाला है, तो इसके लिए समय क पावन्दी के विशापन नहीं बात करवाएंगे, मैं होप करता हूँ, फ्यूचर में आपन वापसे मिलेंगे और आपन आपर बाते करेंगे, थैंक यू वरी मच्च